Instagram application auto back problem, Instagram application open नहीं हो रहा है। दोस्तों आप सभी लोग जैसे यहाँ पे चले जाते हो और instagram एप्लीकेशन को ओपन करते हो थोड़ी समय के लिए, तो यहाँ पे आपकी ऑटो बैक हो जाती है, instagram की एप्लीकेशन ओपन नहीं होती। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, आपके साथ यहाँ पे ऑटो बैक वाली प्रॉब्लम आ रही है instagram को लेके, तो मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करना है। यदि आप भी यहाँ पे ये परेशान हो चुकी है, आपके यहाँ पे कभी-कभी ऑटो बैक हो जाती है, यानी कि अभी से आपके यहाँ पे शुरू हो चुकी होगी, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करना है। आपके पास कोई भी डिवाइस हो, चाहे रेडमी, वीवो, सैमसंग, ओप्पो, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपनी मोबाइल की सेटिंग ओपन करनी है। आपके यहाँ पे ऑटो बैक हो जाता है तो instagram, तो ओपन करने के बाद जस्ट ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करना, ये हर डिवाइस में ये वाली जो सेटिंग है हो जाती है, ठीक है। आप इस वाली सेटिंग को ओपन कर लेना है। आप instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लो। instagram एप्लीकेशन आपको नहीं मिलती तो ऊपर की तरफ सर्च बार मिलेगा, यहाँ पे आप सभी को सर्च कर लेना है instagram, ठीक है। उसके बाद मिल जाएगा। जस्ट इसके यहाँ पे ओपन करने के बाद अभी आपको जस्ट यहाँ पे क्या करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पे इसकी मोबाइल डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे बैकग्राउंड डाटा मिलेगा, जस्ट इसको यहाँ से टर्न ऑफ कर दो। टर्न ऑफ करने के बाद यहाँ से आप सभी को चले जाना है स्टोरेज एंड कैच के ऑप्शन पे। अब इसका जो सही सेटिंग होता है यही सेटिंग होता है। आप सभी को यहाँ पे स्टोरेज एंड कैच के ऑप्शन पे चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं। सबसे पहले आपको ध्यान से करना होगा, ठीक है, वरना आपका अकाउंट चला जाएगा। कैसे मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए दो ऑप्शन रहेंगे यहाँ पे, क्लियर स्टोरेज, क्लियर कैच। अगर आपको अपने instagram का पासवर्ड पता है तो फिर आप यहाँ पे क्लियर स्टोरेज कर सकते हैं। यदि आप सभी को अपने instagram का पासवर्ड नहीं पता है तो सिंपल तरीका है, क्लियर कैच कर लो, फिर आप इस झंझट में ना पड़ना। बाकी काफ़ी सारी सेटिंग को यहाँ पे रहेगी, उसको छेड़ मत करना, इतना ही कर दो। जस्ट यहाँ पे आप सभी को बैक ऑप्शंस पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप सभी को यहाँ पे मोबाइल डाटा एंड वाईफाई के ऑप्शन पे क्लिक करो। यहाँ पे बैकग्राउंड डाटा मैंने टर्न ऑफ करने के लिए बोला था, इसको यहाँ पे वापस आपको टर्न ऑन कर देना है। इसके बाद जस्ट यहाँ से इसको बैक कर लो। यहाँ से आप रिसेंट से सब कुछ हटा दो, ठीक है। सब कुछ हटा देने के बाद जस्ट एक बार से प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करके आप अपनी instagram एप्लीकेशन को यहाँ पे सर्च कर लेना। अब सर्च करने के बाद आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा instagram एप्लीकेशन। यदि आप सभी को अपने instagram एप्लीकेशन के अंदर कोई भी अपडेट देखने को मिल जाता है तो अभी के टाइम यहाँ पे instagram, तो आपको यहाँ पे आप उसको तुरंत अपडेट कर देना है। अगर आपका instagram के अंदर अपडेट शो नहीं होता है तो समझ लेना आपको यहाँ पे अपडेट ऑटोमेटिकली हो चुका है, ठीक है। अब इसको यहाँ पे पूरा अपडेट करना आएगा। अब instagram अपडेट करने के बाद आप देखना यहाँ पे मैं instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। जस्ट यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने में थोड़ा जस्ट समय ले लेगा, लेकिन instagram हंड्रेड परसेंट ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप जो दोस्तों देख सकते हैं मेरे instagram की एप्लीकेशन जो है ओपन हो चुकी है। यहाँ पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, मैं रील्स भी देख पाता हूँ, कुछ भी एक्टिविटीज़ भी कर सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मेरी instagram एप्लीकेशन वर्क करना शुरू हो चुकी है। अगर आपकी भी यहाँ पे ऑटो बैक हो जाती है तो आप ये वाली सेटिंग कर लो, आसानी से आपके किसी भी डिवाइस के अंदर ये वाली प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। मेरी instagram एप्लीकेशन भी यहाँ पे वर्क कर रही है, ना यहाँ पे ऑटो बैक जा रहा है, ना कोई प्रॉब्लम आ रहा है मुझे। आप भी ये जल्दी से सेटिंग कर लो और हाँ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। चलेगा इस मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तो तब तक के लिए गुड बाय और मुझे बता देना आपका कौन सा डिवाइस।